हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं tata power के शेयर के ऊपर। दोस्तों, tata power के शेयर में फ्राइडे के सेशन में लगभग लो से तीन परसेंट से भी ज़्यादा की रिकवरी आती हुई देखने को मिली। कब होगा दोस्तों शेयर ढाई सौ रुपये के पार? सभी लोगों का इंतजार दोस्तों अब खत्म होता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से स्टॉक में मोमेंटम आ रहा है, पहले पाँच छः रुपये की तेज़ी होती है, फिर दस रुपये की गिरावट होती है, फिर अगेन दोस्तों स्टॉक रिकवरी करता है। तो अभी अनिश्चितता का दौर tata power के शेयर में आता हुआ देखने को मिल रहा है। इसलिए कब होगा दोस्तों tata power का शेयर ढाई सौ के पार? और Sharekhan के नए टारगेट सामने आए हैं tata power से रिलेटेड, एंड क्या होंगे चार जुलाई के यानी कल के मंडे के टारगेट। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर अपन बात करें तो tata power ने जो targets दिए हैं वो रिवाइज करे हैं दोस्तों, तीन सौ पंद्रह से दो सौ पचास tata power ने सजेस्ट किया है। अ, tata power के अंदर Sharekhan ने सजेस्ट किया है एंड उनका मानना है कि आप देख सकते हैं tata power leading position in R E value chain makes its well through tap growth opportunities in RE growth and India's target of 175 gigawatt and to 455 450 gigawatt by 2022 to 2030। तो ये पूरा tata power से रिलेटेड एक आर्टिकल सामने आया, आप पॉज करके चाहे तो रीड कर सकते हैं। आउटलुक की भी अगर बात करें तो ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है सोलर में, चाहे वो ईवी में हो, और डेफिनेटली tata power आपको ढाई सौ रुपये तक का जो टारगेट है वो बहुत जल्द कमा कर दिखा सकता है। अब अगर बात कर लेते हैं ग्लोबल मार्केट्स की, तो आप देख सकते हैं ग्लोबली एक अच्छी तेज़ी के संकेत मार्केट में नज़र आ रहे हैं और सौ पॉइंट्स का गैप अप मंडे के दिन एसजीएक्स निफ्टी सजेस्ट कर रहा है। तो डेफिनेटली एक बढ़िया तेज़ी के साथ मार्केट्स की शुरुआत एक्सपेक्टेड है और tata power टॉप गेनर की श्रेणी में रह सकता है मंडे के सेशन में। एंड अगर बात करें tata power की वॉल्यूम की, तो दोस्तों पंद्रह मिलियन की वॉल्यूम tata power के शेयर में आती हुई देखने को मिली है। चार रुपये अस्सी पैसे ऊपर शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है एंड लगभग दिन के हाइस पर शेयर क्लोज हुआ है। अगर आप कोई भी शेयर देखिए, सब शेयर्स में आपको बहुत अच्छा मोमेंटम आता हुआ देखने को मिला है। फ्रॉम लोज बहुत तगड़ी रिकवरी आपको सभी शेयर्स में आती हुई देखने को मिली है। एंड tata power two zero seven six five पर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। क्लोजिंग दोस्तों टू जीरो सेवन की है, तो डेफिनेटली एकदम दिन की हाइस पर शेयर क्लोज हुआ है। एंड अगर अपन बात कर ले इसके रिटर्न्स की, तो शॉर्ट टर्म में मार्केट में गिरावट थी, इसलिए शेयर में गिरावट थी। अगर मार्केट आपको तेज़ी करके दिखाएंगे तो डेफिनेटली tata power का शेयर आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स कमाकर दिखा सकता है। एंड आप देख सकते हैं एक साल में अभी भी सेवेंटी परसेंट का गेन जो है स्टॉक में पेंडिंग है। जी हाँ, वह एक साल में सेवेंटी परसेंट की तेज़ी शेयर दिखा चुका है और शेयर अपने बावन हफ्तों के हाई से लगभग तीस परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। तो डेफिनेटली जिसको भी बावन हफ्तों का हाई वापस देखना है, ये काफ़ी अच्छा मौका है शेयर के अंदर खरीदारी करने का। तीस परसेंट का जो फिफ्टी टू वीक हाई गैप है, फिर से शेयर आपको क्रॉस करता हुआ देखने को मिलेगा।
डिलीवरी परसेंटेज की अगर बात करें तो डिलीवरी से चौंकाने वाले आंकड़े सामने आ रहे हैं। लगभग सात परसेंट डिलीवरी अपन को ज़्यादा देखने को मिली है फ्राइडे के सेशन में। आप देख सकते हैं बारह परसेंट की डिलीवरी थी और टू फ्राइडे के दिन, थर्सडे के दिन बारह परसेंट की और फ्राइडे के दिन साढ़े उन्नीस परसेंट की। तो सात परसेंट का इजाफा डिलीवरी में आता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव बात है। एंड अगर आप बात करें दोस्तों कंपनी के रेजिस्टेंस की, तो मंडे के दिन दो सौ दस रुपये का जैसे ही रेजिस्टेंस क्लियर होगा, ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिलेगा स्टॉक में, एंड then stock आपको दो सौ सोलह के भी पार जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो मंडे को काफ़ी अच्छा मौका है, दो सौ दस के पहले जितना हो सके स्टॉक को आप बाय करने की ट्राई करें और then आपको स्टॉक डेफिनेटली दो सौ सोलह रुपये तक का टारगेट इजीली दिखा सकता है। अब अगर बात कर ले चार्ट्स पर, तो चार्ट्स पर क्लियरली विजिबल है कि दोस्तों पिछले छः महीने में स्टॉक में आपको भारी गिरावट आती हुई देखने को मिली है। पहले मार्च से अप्रैल में शेयर आपको दो महीने के अंदर अंदर चालीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न कमा कर देता है। दो सौ बीस का शेयर तीन सौ रुपये का लेवल छूता हुआ देखने को मिलता है। फिर दोस्तों अप्रैल से जून तक स्टॉक की हालत ख़राब होती हुई देखने को मिली है। वापस से वो चालीस परसेंट का जो रिटर्न था वो कंपनी वापस आपको नेगेटिव में आती हुई देखने को मिलती है और जिस हिसाब जिस लेवल से स्टॉक चलना चालू किया था वो लेवल्स भी शेयर तोड़ता हुआ देखने को मिलता है। इसी बीच जून में कंपनी का डिविडेंड भी डिक्लेयर हुआ, आप डी से इधर पढ़ सकते हैं। एंड अब अगर बात कर लेते हैं लेवल्स की, तो दोस्तों अगर शॉर्ट टर्म की बात करूं तो दोस्तों टू फोर्टी के लेवल से शेयर में गिरावट आई, लगभग शेयर वन नाइन्टी तक गया, फिर एक बहुत अच्छा स्पाइक आया, लगभग 190 का 210 हुआ एंड उसके बाद कंसोलिडेशन हुआ और अभी भी शेयर आपको प्रॉपर कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाता हुआ देखने को मिल रहा है। और इस कंसोलिडेशन का जो ब्रेकआउट है वो होगा 220 से पार। जैसे ही 220 रुपए का लेवल शेयर तोड़ेगा तो आपको शॉर्ट टर्म बेसिस पर एक ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिलेगा एंड then share आपको 240 के रेंज में आता हुआ देखने को मिलेगा। और यही होगा दोस्तों स्टॉक का आप कह सकते हैं मूवमेंट। अगर 240 का लेवल तोड़ेगा then आपको 260, 280 एंड 300 ऐसे चंक्स में आपको targets आते हुए देखने को मिलेंगे। इसलिए ये जो जोन में अभी शेयर ट्रेड कर रहा है, कंसोलिडेशन के जोन में ट्रेड कर रहा है, अगर दस रुपये बढ़ रहा है, फिर पाँच रुपये गिर रहा है, फिर दस रुपये बढ़ रहा है, ये रेंज काफ़ी अच्छी है। इस रेंज में आप अपने स्टॉक को लॉन्ग टर्म के लिए एक्यूमुलेट कर सकते हैं और मिनिमम थर्टी परसेंट का जो फासला है आने वाले तीन से चार महीने के अंदर अंदर ये शेयर आपको क्लियर कर कर दिखा सकता है, क्योंकि ईवी आपको फ्यूचर में डेफिनेटली प्ले होने वाली है और डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि सोलर पे भी कंपनी काफ़ी अच्छा कामकाज करती हुई देखने को मिल रही है। तो कंपनी का जो फ्यूचर है वो काफ़ी पॉजिटिव है। अब अगर मंडे के लेवल्स की मैं बात कर लूँ तो मंडे के दिन दोस्तों दो सौ सात से दो सौ दस रुपये की रेंज में आपको शेयर के अंदर खरीदारी करके चलना है और इंट्राडे में मंडे के सेशन में दो सौ सोलह रुपये तक का टारगेट अपन Tata power के शेयर में इजीली सजेस्ट कर सकते हैं। और मंडे के दिन डेफिनेटली जितने भी पावर स्टॉक्स है उनमें एक बढ़िया उछाल संभव हो सकता है। दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा दोस्तों। Thank you friends watching this video.